नमस्कार। जानता हूँ कि ये राजस्थान का नोटिफिकेशन तीन दिन पहले 20 तारीख को आ चुका है और उसी दिन ये स्टार्ट हो गई थी प्रोसेस और आज मैं ये वीडियो आपके लिए 24 तारीख को डाल रहा हूँ। बट आप सभी जानते हैं कि जो हमारे पेड क्लाइंट्स हैं उनका काम भी करना होता है, बट फिर भी आज मुझे थोड़ा सा समय लगा सुबह, तो मैंने सोचा कि खास कर ये तीनों राजस्थान, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु का आपको बताऊंगा। तो क्विकली जो मेरी आदत है, तो 20 तारीख को जैसे हम जानते हैं स्टार्ट हो चुका है, सोमवार सताईस तारीख चार बजे तक अवेलेबल है और दो हज़ार रुपये फ़ीस है सबके लिए, चाहे वो राजस्थान के हैं चाहे बाहर के हैं, और बारह सौ रुपये है अगर आप S C, S T, S T A या ढाई लाख रुपये से कम की ई डब्ल्यू एस में आते हैं, और उसके लिए आपको सर्टिफिकेट भी अपलोड करना पड़ेगा। अब इस नोटिफिकेशन के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है ब्रोशर को के थ्रू जाना और देखना कि इसमें इंपॉर्टेंट बातें क्या हैं। जैसा कि मैंने कहा, आप में से काफ़ी लोग तो भर ही चुके होंगे, पर जिन्होंने नहीं भरा उनके लिए और जो भर भी चुके हैं उनके लिए ये जानना जरूरी है कि आपने फ्यूचर में क्या ध्यान रखना है। तो जैसा मैंने कहा आज समय है तो राजस्थान का बता देता हूँ। देखिए, राजस्थान में हिस्टोरिकली छः प्योर सरकारी कॉलेज थे, कोटा, अजमेर, उदयपुर, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, जो पहले छः आपको स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं। उसके बाद <coughs> राजस्थान ने कई कॉलेज खोले हैं जिनको एक तरह से हम कह सकते हैं कि वो सेमी प्राइवेट हो जाते हैं, जिसमें कुछ सीटें सरकारी भी हैं और कुछ सीटें लेकिन मैनेजमेंट सीटें जो हम जानते हैं साढ़े सात लाख रुपए ट्यूशन फी है। शायद राजस्थान का पर्पज़ ये था, मैं हमेशा लोगों को समझाता हूँ कि देखिए <coughs> कभी कभार सरकारों का पर्पज़ ये रहता है कि कुछ लोग जिनके नंबर थोड़े से कम हैं पर वो अफोर्ड कर सकते हैं, वो ये सीट ले पाए। बट जो मेरा एक्सपीरियंस है वो हुआ यही है कि सारे जो टॉपर है वही ले लेते हैं, क्योंकि MBBS की सीट इतनी मुश्किल है कि ये जो फीस है इसका कहीं ना कहीं से लोग जुगाड़ कर ही लेते हैं। और इन सभी सीटों में NRI सीट्स भी हैं इन सभी कॉलेजेस में, और शायद ये बहुत बड़ा एक मुद्दा बन जाता है सरकारी कॉलेजेस में फ्रॉड का। तो मैं आपको बताऊंगा कि राजस्थान में क्यों इतना फ्रॉड होता है, या फ्रॉड कंसल्टेंट्स आपको जो मिलते हैं वो यही NRI सीट दिखा दिखा के आपको कहते हैं कि ये हम आपको दिलवा देंगे, वो भी सरकारी कॉलेजेस में, जहाँ फीस भी रीजनेबल होगी, प्लस आप एक टॉप गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ रहे होंगे। इसके अलावा फिर ये प्राइवेट कॉलेजेस हैं राजस्थान में, बाई चांस सारे ही प्राइवेट कॉलेजेस उदयपुर और जयपुर में खुले थे, पता नहीं क्यों। तो उदयपुर के अंदर अमेरिकन, अनंता, गीतांजलि, पैसिफिक की दो ब्रांचें तो पाँच, और जयपुर में तीन, very famous Mahatma Gandhi medical college Jaipur, NIMS और JNU। प्लस इस साल से नया लॉन्च हो रहा है डॉक्टर एस एस तांतिया। तो टोटल हम देखते हैं तो तकरीबन बयालीस सौ सीटें अब हो चुकी है राजस्थान में MBBS की।
बीडीएस के बारे में भी यही है, काफ़ी सीटें हैं और आपको जैसा आप मुझे जानते हो कि मैं बहुत ज़्यादा कवर करता ही नहीं हूँ बीडीएस को, और आप देखेंगे तो इन लोगों ने भी देयर इज़ हार्डली एक कॉलेज है जहाँ पर आपको सरकारी कॉलेज में बीडीएस पढ़ाया जा रहा है, बाकी हर जगह प्राइवेट ही है। That is the real status of BDS right now, जो मैं अपने कई बार वीडियोज़ में आपको बता चुका हूँ। शायद ये टेबल आपको दर्शाती है कि कितना फ़र्क अब हो चुका है कि बीडीएस का राजस्थान जैसे स्टेट में एक ही कॉलेज है सरकारी, और जो प्राइवेट हैं उनकी भी सीटें <coughs> नहीं भरती हैं। तो अगर आपको बीडीएस करना है तो वी वी ऑल नो कि लास्ट में तो इनको इनको कैट की सॉरी नीट के परसेंटाइल में रिबेट देनी पड़ती है, और 40 परसेंटाइल के बच्चों को भी अलाउड हो जाता है बीडीएस करना दो महीने के बाद। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो हमने अभी देखा था कि दो हज़ार बारह सौ रुपये हो गया, हमें पता है, I am quickly going through कि क्या होना चाहिए। सबको पता है एज लिमिट सत्रह साल से ऊपर, पच्चीस साल से कम, लेकिन दोनों दो केस डले हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में, पच्चीस साल वाला और ओपन स्कूल वाला। तो फिलहाल पच्चीस साल से ऊपर वाले भी एडमिशन ले सकते हैं इंडियन मेडिकल कॉलेजेस में, और ओपन स्कूल प्राइवेट कैंडिडेट भी ले सकते हैं, बट फिर भी आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तो होनी ही चाहिए। ये सबसे इंपॉर्टेंट पेज है और शायद फ्यूचर में भी काम आएगा। मैं कोशिश करके इसका अलग वीडियो बनाऊंगा बाद में कि राजस्थान के डोमिसाइल का क्राइटेरिया क्या है। और पहले दो पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं कि ऑफ कोर्स बोनाफाइड रेजिडेंट हो गया, पर पहला पॉइंट कि अगर पेरेंट्स दस साल से रह रहे हैं राजस्थान में, वो रहे हैं टोटल दस साल कभी भी, और बच्चे ने पाँच साल राजस्थान के स्कूल में पढ़ाई करी है, तो भी आपको राजस्थान का डोमिसाइल मिल सकता है। तो ये एक तरीका हो गया कि राजस्थान का डोमिसाइल कैसे ले सकते हैं। वैसे कुछ खास फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि इवन वो सेमी गवर्नमेंट सीट के बाद भी जो कट ऑफ है वो पाँच सौ अस्सी, पाँच सौ नब्बे के ऊपर ही रहती है। हम सभी जानते हैं दिल्ली, राजस्थान और बिहार इंडिया के तीन मोस्ट कॉम्पिटिटिव स्टेट्स हैं in terms of cut off for NEET, उसी में से एक राजस्थान है। बाकी सबके सब भाई आर्मी वालों के लिए, सरकारी लोगों के लिए, और फिर ग्यारहवां आ जाता है। और most of the non Rajasthani जब हम फॉर्म भरेंगे हम इसी ऑप्शन को क्लिक करेंगे। क्विकली बताऊंगा मैं फॉर्म कैसे भर रहे हैं। दूसरा जो मैंने बोला NRI एलिजिबिलिटी बहुत क्लियर है, कई बार लोग कंफ्यूज होते हैं और मैं हमेशा कहता हूँ ये देखिए हिंदी में अगर मैं फिर से बोलूँ तो बच्चे के पापा मम्मी, दादा दादी, नाना नानी और सगे चाचा ताऊ बुआ मौसी मामा या उनके बच्चे, तो दूर के नहीं चलेंगे। दैट मीन्स दादा के भाई का बच, बेटा, आप बच्चे का कज़न चाचा, वो नहीं चलेगा। बच्चे के कज़न चाचा का बेटा भी नहीं चलेगा। तो पिताजी का सगा भाई बहन मतलब बच्चे के सगे चाचा ताऊ चलते हैं, तभी आप NRI बन सकते हैं। जैसे मैंने कहा ना कि इन कागजों के दम पे वो सरकारी NRI सीट लेने के लिए बहुत फ्रॉड होता है। और दूसरा जो फेमस फ्रॉड है राजस्थान में, वो इस इस कॉलम की वजह से कि जो टोटल 24 सीटें Central pool की हैं, तो आपको कई कंसल्टेंट बोलेंगे कि हम आपको ये दिलवा देंगे, आपके पेपर्स बनवा देंगे और फिर तो आप सरकारी सीट में पढ़ोगे, और उसके लिए वो आपसे 10-15 लाख रुपए ले लेते हैं। फिर आप ज़िंदगी भर चक्कर काटते रहते हो, वो आपको पैसे कभी वापस नहीं मिलते हैं। सो इन दोनों फ्रॉड से बचिए, ना ही NRI सीट आराम से मिलती है और ना ही ये Central pool डेटा की सीट आराम से मिलती है। दोनों के लिए बच के रहिएगा। उसके बाद कैटेगरी रिजर्वेशंस आ गई, जो राजस्थान के बच्चे हैं वो सब जानते ही हैं, ज़्यादा समय इस पर नहीं लगाऊंगा। और राजस्थान देखिए सेकेंड राउंड में खुलता है बाहर वालों के लिए, लेकिन पूरे ब्रोशर में कहीं पर भी ये नहीं लिखा है कि राउंड टू में फ्रेश एप्लीकेशन मिलेगी या नहीं मिलेगी। सो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि ये एप्लीकेशन प्रोसीजर पे वापस चलता हूँ मैं। तो जो मैं आपको बता रहा था कि ये नोटिफिकेशन तो आ चुका है, ये वेबसाइट है Raj NEET U G twenty twenty one dot com. इसमें पहले आप पार्ट वन करेंगे, कंफ्यूज होने की बात नहीं, दोनों बहुत सिंपल है एक्चुअली। आप इस बटन को दबाते हैं, आप ये चार डेटा डालते हैं जो आपको नीट स्कोर कार्ड में सब मिल जाता है, वैलिडेट हो जाता है। इसका ध्यान रखना है। कभी मेरे को फ़ोन आ रहे थे सर हम ओबीसी हैं, प्राइवेट है, तो हम क्या भरे, जर्नल भरे, क्या भरे। मैं कहा इसकी चिंता नहीं है अभी, इस समय आपको वो भरना है जो आपके नीट स्कोर कार्ड पे है, तभी वैलिडेट होगा। और आपने गलत भर भी दिया, मतलब आपने ऊपर तीन इन्फॉर्मेशन भरी, इसको गलत भर दिया, वैलिडेट करोगे नहीं होगा, चेंज कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे पास काफ़ी स्टूडेंट्स का है, पर अभी मैं दिखाना नहीं चाहता, वो रियल डेटा है और इसमें छुपता भी नहीं है, पूरा का पूरा नज़र आता है जो मैं टाइप करते हैं इस तरह से। तो वैलिडेट करोगे, अगला पेज खुल जाएगा, फिर से बहुत सिंपल इन्फॉर्मेशन मांगी जाती है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, हाथ के हाथ आपसे दो हज़ार रुपये बारह सौ रुपये ले जाएंगे। ध्यान ये रखना है कि जब आप पेमेंट कर देते हैं तो ये इमीडिएटली आपको स्क्रीन पर ही नज़र आएगा आपका रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड, रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड जो आप बाद में यूज़ करेंगे। ईमेल या मोबाइल नंबर पे नहीं भेज रहे हैं। आप प्लीज़ नोट कीजिएगा, पेमेंट देते ही विंडो बंद मत कीजिएगा, वरना आपको इन दो बटन से अपना पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन आईडी रिकवर करना पड़ेगा, मतलब खाम का झंझट है। तो जब भी आप पेमेंट करेंगे ध्यान रखिएगा, पेमेंट कर देंगे, ये आईडी मिल जाएगा, फिर आप पार्ट टू में जाएंगे, वो भी बड़ा सिंपल है, नया आईडी पासवर्ड आपके पास आ जाएगा, आप लॉगिन करेंगे। राजस्थान के रजिस्ट्रेशन में बहुत कम तंग कर रहे हैं, सिर्फ दो डॉक्यूमेंट अपलोड कराए थे, बच्चे का फ़ोटो और सिग्नेचर, तो बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड नहीं करा करा रहे हैं, बजाय कि किसी और फॉर्म्स के, खासकर साउथ इंडिया के, जिसमें हम जानते हैं कि सारे स्कूलों के नाम भी देने पड़ते हैं।
उसके अलावा जितने भी डॉक्यूमेंट हैं ये एडमिशन के टाइम पे चाहिए। फिर से बहुत कॉमन है, कुछ ऐसा नहीं है कि बड़े यूनिक डॉक्यूमेंट हमें चाहिए होंगे। और इस पे आते हैं जो बॉन्ड, बॉन्ड या बैंक गारंटी है, क्योंकि राजस्थान के प्राइवेट कॉलेज में बैंक गारंटी होती है। उसके बाद NRI के जो भी कागज़ चाहिए, इन्होंने अपना ईमेल आईडी दे रखा है आपको। हमें पता ही है कि नीट में कौन क्वालिफाइड है। ये देखिए, हम सभी जानते हैं कि राजस्थान में 2 साल का बॉन्ड है और नहीं देने पर 5 लाख रुपए देने पड़ते हैं। सो जो लोग ऑल इंडिया कोटा से अप्लाई करते हैं अक्सर इसलिए वो राजस्थान को ऊपर नहीं रखते हैं because of this 2 year of bond. इसमें एक और यूनिक चीज़ है कि आपने सरकारी सीट ली और आपने सेकंड राउंड की काउंसलिंग के बाद आप वो सीट छोड़ रहे हैं किसी भी वजह से, जो होना नहीं चाहिए। बस सरकारी कॉलेज जिसको मिल जाएगा वो सीट क्यों छोड़ेगा, लेकिन अगर आप छोड़ देते हैं तो भी 5 लाख आपसे पेनल्टी ले रहे हैं। और इसके अलावा वो ये भी कह रहे हैं कि अगर आपने जो सेमी प्राइवेट ज्वाइन किया था उसको अगर आप छोड़ते हैं सेकेंड राउंड के बाद, तो फिर तो आपको पूरे कोर्स की फीस देनी पड़ेगी जो साढ़े सात लाख लाख इंटू साढ़े चार साल। और सिमिलरली NRI से कह रहे हैं कि आपको पूरी NRI वाली फीस देनी पड़ेगी अगर आप सीट लेके छोड़ते हैं। एक ही हमने जिक्र किया था, सरकारी डेंटल कॉलेज है और इसका बॉन्ड 4 लाख रुपए का है और 1 लाख की बैंक गारंटी ले रहे हैं। इसके अलावा जैसा मैंने कहा, राजस्थान के काफ़ी प्राइवेट कॉलेजेस में वो लोग अगले 2 साल की आपसे बैंक गारंटी लेते हैं फीस की, और चौथे और पाँचवें साल के भी पोस्ट डेटेड चेक्स लेते हैं। जो इसका प्रोसीजर है वो बिल्कुल एमसीसी की तरह है। ये इसलिए मैं फ़र्क बता रहा हूँ क्योंकि सबका ऐसा नहीं है। यूपी या मध्य प्रदेश राउंड 1 में फ्री एग्जिट नहीं है, बल्कि मध्य प्रदेश में तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। मैं उस वीडियो में बताऊंगा कि सीट मिलने पर अगर आप नहीं लेते हैं तो बल्कि आप काउंसलिंग से ही इनएलिजिबल कर दिए जाते हैं मध्य प्रदेश में। राजस्थान में ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल एमसीसी की तरह है। राउंड 1 फ्री एग्जिट, राउंड 2 से पहले आपसे 1 लाख रुपए लिए जाएंगे, अभी तो 2000 लिए जा रहे हैं। और सीट मिली आपने नहीं ली, लाख रुपए गए, सीट मिली आपने ले ली, बहुत बढ़िया, in ineligible for further counselling, seat मिली ही नहीं तो आप स्टेट मॉपअप राउंड में जाएंगे, फिर भी सीट नहीं मिली तो मॉपअप राउंड में जा सकते हैं। और इसमें यह भी क्लियरली उन्होंने लिखा है कि जो राउंड 2 है वो ऑफलाइन कराएंगे ये लोग। तो ये एक इम्पोर्टेंट बात थी। जैसा मैंने कहा अपग्रेडेशन वगैरह सब अलाउड है जो नॉर्मल चलता है। First round join candidate who hasn't been up- upgraded during second round counseling at the mains merit point may resign at the spot without forfeiture of registration fee because free exit वाला पॉइंट ये आ गया, ठीक है। तो बाकी सिंपल है।
आपको आपके काउंसलर बताते रहेंगे। <clears throat> उसके अलावा मतलब कुछ ऐसा खास नहीं है जो कि अभी मुझे आपको बताना ज़रूरी है। जैसे जैसे एडमिशन होता जाएगा वैसे वैसे आपको मिलता चला जाएगा। अभी कुछ नहीं मांग रहे हैं ये एफिडेविट वगैरह जो काफ़ी और स्टेट्स मांगते हैं। मतलब ऑफ कोर्स डिफेंस डिफेंस का हमें जानते हैं कि जो भी हम अगर स्पेशल कैटेगरी यूज़ करना चाह रहे हैं तो उसके उन्होंने सारे वो दे रखे हैं फॉर्मेट। ये पीडब्ल्यूडी का फॉर्मेट आ गया और इस तरीके से NRI का आ गया। तो लेकिन उसके अलावा कोई भी मतलब अभी ऐसा नहीं है कि हमको देने पड़ेंगे। ये जब सीट मिल जाएगी तब आप देखेंगे जी, जो सर्विस बॉन्ड हम बोलते हैं, जो हमने पाँच लाख के बॉन्ड की बात की थी, इन्होंने ब्रोशर में उसका भी जिक्र कर दिया है। तो आखिरी में आपको ये भी देखने को मिल रहा है, लेकिन अभी रजिस्ट्रेशन के लिए आपको एज सच कुछ और नहीं देना है। और ये फिर से उन्होंने NRI का आपको समझाने की कोशिश करी है। तो ये हो गया। देखिए राजस्थान में फ़ायदा क्या है या नुकसान, आप जैसे मर्जी इसको बोलना चाहें कि private colleges, Rajasthan is a good state to live, let me put it this way. मैं दिल्ली में रहता हूँ और नॉर्थ इंडिया में राजस्थान ना बड़ा प्यारा स्टेट है। <clears throat> बहुत बिल्कुल आप कभी भी कभी आपको झगड़ा नहीं सुनते होंगे, कोई दंगा फसाद कुछ नहीं सुनते होंगे। बहुत लवेबल पीपल है। महंगे कॉलेजेस हैं। अमेरिकन और अनंता की फीस भी शायद थोड़ी बढ़ गई है, पर आप इसे अगर चौदह भी मान लीजिए। एमजीएम जयपुर जो बड़ा शानदार कॉलेज है पंद्रह लाख, पर उसके अलावा फिर भी देखिए जो नॉर्मल फीस ही है वो काफ़ी हाई है। और इन सभी कॉलेजेस में NRI सीट होती है जो कन्वर्ट होती है नॉर्मल मैनेजमेंट में। और फीस देखिए आप, because of this fees structure अगर आप 140 नंबर भी हैं आपको सीट मिल जाएगी MBBS में इंडिया में। हाँ, इसको आप साढ़े चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप जानते हैं कहाँ पैकेज पहुंच जाएगा। लेकिन क्योंकि इतनी फीस है, और अगर आपके अंदर पेशेंस है, राजस्थान नॉर्थ इंडिया में एक ऐसा स्टेट है because of this fee structure, देखिए ये सब लोग कम से कम मॉप अप राउंड तक वेट करते हैं, स्ट्रे मॉप अप तक वेट वेट करते हैं NRIs के लिए, क्योंकि इन्होंने वो NRI की सीट ले रखी है। और चूंकि ये तब तक वेट करते हैं और उसके बाद ही कन्वर्ट होती है, राउंड टू में नहीं कर सकते, तो राजस्थान के कुछ कॉलेजेस में ऐसा होता है कि ये फीस वाली सीटें लास्ट में बच जाती हैं सेकेंड राउंड के बाद, क्योंकि सेकेंड राउंड तक आउट नहीं होता NRI को कन्वर्ट करना मैनेजमेंट सीट में, राइट। तो अगर आप पेशेंस से बैठे हुए हैं, जैसे मेरे पास काफ़ी क्लाइंट ऐसे आते हैं कि सर नंबर 220 ही हैं और हम जानते हैं कि 220 में और तो कोई सीट कॉलेज मिलेगा नहीं, 170 नंबर ही है और और बताता हूँ मैं, लेकिन हमारा बजट 80 लाख का ही है या 75 लाख का ही है, और ठीक है अगर सीट नहीं मिलेगी तो we are ready to drop. मैं कहूँगा ऐसे लोगों के लिए वरदान है राजस्थान कि ठीक है आप बैठे रहिए, लास्ट राउंड तक वेट करते हैं, इन कॉलेज से ही आपको, जैसे कहते हैं हिंदी में आवाज़ आ जाती है, फ़ोन आ जाते हैं हमारे पास कि सर हमारे पास तीन सीटें, चार सीटें, पाँच सीटें बच रही हैं और हम एक पचहत्तर लाख के एक लमसम पैकेज में, जिसमें बाकायदा कॉलेज साइन करता है कि भाई पचहत्तर लाख टोटल बच्चे को देने हैं। तो सोचिए राजस्थान में ऐसा होता है कि आप लट से ये कॉलेज ज्वाइन कर रहे हैं गीतांजलि, आप देखेंगे कि जो शुरू फर्स्ट टू राउंड में मेरिट में आए थे वो अठारह लाख की फीस पे आ गए हैं और थर्ड राउंड में आपको ये भी पॉसिबिलिटी है कि सेम फीस में ही या शायद दो लाख कम में आपको सीट मिल जाए बहुत कम नंबरों पे। तो चूंकि राजस्थान ने ये जो फीस स्ट्रक्चर बहुत हैवी कर रखा है और हर कॉलेज में सीट्स हैं, अगर आप ब्रोशर याद कीजिए ना तो ये जो सीट्स हैं चूँकि हर कॉलेज में है, सॉरी, तो उसकी वजह से आपको आराम से एडमिशन मिल जाता है। सो बेस्ट ऑफ लक। जैसा मैंने कहा कि कहीं पर भी क्लियर नहीं है कि राउंड टू में ये लोग फ्रेश रजिस्ट्रेशन करेंगे कि नहीं करेंगे, तो मेरी सलाह यही है कि जो भी नॉन राजस्थान भी हैं अभी करके रख लीजिए, अपना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दो हज़ार रुपये is not a big amount, और ताकि आप राउंड टू के लिए एलिजिबल रहें और आपके पास एक बैकअप रहे। Okay, have a nice day. और आप हमारी पेड premium counseling लेना चाहते हैं तो आप जानते ही हैं nine six four three three six two three two zero. आपकी जानकारी के लिए पहले हम एक नॉमिनल चार्ज करते हैं fifteen hundred rupees for a fifteen minute phone call, जिसमें हम नंबरों के हिसाब से ये बता देते हैं कि आपको कौन कौन से स्टेट के लिए कैसे कैसे ट्राई करना चाहिए। ऑफ कोर्स वो अगर कॉल लंबी जाती है तो चार्जेस आर डिफरेंट, और उसके बेस पे फिर हम आपको अपना फाइनल काउंसलिंग पैकेज बताते हैं तो कि भाई आप क्या चाहते हैं, कितने स्टेट्स में अप्लाई करना चाहते हैं। तो हमारा काउंसलिंग पैकेज काफ़ी फ्लेक्सिबल है। हम सीधा कहते हैं कि जितना काम उतना दाम। तो जो लोग सिर्फ एक फॉर्म भरवाते हैं उनसे कम चार्जेस लिए जाते हैं, जो छः जगह भरवाते हैं उनसे उस हिसाब से चार्जेस लिए जाते हैं। सो धन्यवाद, have a nice day, bye bye.